आज मैं जिस मुद्धे पे लिखे हैं जो सुबे से बात कर रहे हैं ब्रह्मसती डायम करके एक फॉरिस्ट एरिया में ब्रह्मसती डायम बहुत सालों से पेंडिंग है वो डायम और उस शेत्र में अगर हम देखते हैं तो मैक्सिमम अफ आदिवासी गौली समाज जहां पे र उसके सर्वे के लिए आठ लाख उर्पे दिये हैं कि ये ब्रह्मसती डायम को सर्वे करने के लिए महाराष्ट जिदकोंसी इंत लाख उर्पे में ब्रह्मसती का क्लियर होता है और आज हम antid ojos पर पानी के लिए टेंकरों से लोगों को पीने के लिए पानी प्रोवाइट कर रहे हैं मुझे आप बताईए कि अगर आप पानी टैंकरों से लोगों को दे रहे हैं और इतने सालों से वो टूरी सेरिया है चिकलदारा करके वो बहुत पेमस विधर्व में टूरी सेरिया है सिरिफ पानी की समस्या के वज हम किसानों के खेतों में पानी प्रोवाइड करने के लिए सिंचनों की योजना ला रहे हैं तो अगर उस शेत्र में अगर हमने ब्रह्मसती डायम की प्रोविजन करी और ब्रह्मसती डायम अगर वहां पर चिकलदार में लाया तो वहां के आदिवासियों को गौली समाज को प पर पानी पुरानी की बात करते हैं, तो मुझे लगता है पीने के लिए पानी, और अगर भाहा पर ब्रह्म सती डाम लाया गया, तो वहाँ पर टूरिजम बढ़ेगा, अगर टूरिजम बढ़ेगा, तो वहाँ के लोकल लोगों को, जो लोग दूसरे श्टेट में जाकर रतनागीरी में जो पिछले तीन तारीक को जुलाई में जो डायम का एक दुरघटना हुई है तो मुझे लगता है कि जिस तरीके से रतनागीरी में 14 साल का बना हुआ डायम अगर उसकी सिक्यॉरेटी लूस करते हैं हम अगर वहां पर लोगों को हानी होने की डर होती है तो व कि वह बनाने के टाइम पर उतनी सिक्यॉरेटी रखेगा कोई व्यक्ति अपना घर बनाता है तो इतना अच्छा बनाता है कि पचास साल ओग घर देखने की जुरत नहीं पड़ती है क्योंकि वह जवाबदारी हम खुद लेते हैं अगर वह कॉंट्रैक्तर को हमने जो फ्रोजेक्स हैं जो ट्री प надо लिमिश्ट देते हैं सरकार की तीन साल में चार साल में हमारा डाइम का प्रोजेक्स संप्लिंट होना चहिए है एक्जंपल कि हम मोग इसमेट करोड़ रुपीस यह उस पर ज़ूर दिया कि जो limit of damn का projection का बनने का जो काम है, अगर वो limit जो time दी है, अगर उसमें बनाते हैं, तो मुझे लगता है हमारे सरकार के जो पैसे हैं, बेसिकली वो सरकार के पैसे हैं, पब्लिक के पैसे हैं, जो waste होते हैं, 200 प्रोजेक्ट से 1000 करोड होना, उसके लिए बहुत जादा जो पिछले कई सालों से हमारे से बहुत सारे पीडित लोग हैं, जो किसानों के जगाएं, खेती गई हैं, उनको उस समय जो पैसे दिये गएं, 20 साल पहले जो पैसे दिये हैं, मुझे लगता है आज उनके परिवार को ना खेती हैं, ना काम हैं, ना उनके बच्चों को कोई नौकरी आएं, तो मेरी आप से विनंती हैं, अद्देक्ष मौधे, कि जिनकी भी जमीनें, जैसे हमारे यहां पर पीडि प प्रकल्प है, चंदरभागा प्रकल्प है, बागडी प्रकल्प है, सामदा प्रकल्प है, बागडी प्रकल्प है, वागारी प्रकल्प है, वास्ती प्रकल्प है, करस्गाओ प्रकल्प है, आपको दो मिनेट तो देना ही चाहिए, मुझे लगता है बहुत इंपोर्टन मु पढ़ा कि उनका rate of जो जमीन का भाव जब 20 साल, 10 साल, 5 साल पहले था, उनको आज के हिसाब से उनको पैसे देने सही है, क्योंकि उनके पास ना जमीन है, ना नोकरी है, ना काम है, कुछ नहीं है, तो मैं आप से सिर्फ इतनी विननती करूंगी, कि उन किसानों को आगे बढ़ प्रोविजन है, श्री जैदे अला जी, विए पर्मिशना आदी आए, को आज दो नहीं है, ना ना लकी जाए, को दो आखिगे है, तो मैं आजए, क्योंकि अप्रूदक्वीर ने ने विननन के भाटिवा है, ना जा प्राशे में आखिए, को आज डिए, ना दो बढ़तों कहिए है, ना जा खिए, या ने